हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? और आपके अपने चैनल में आप सबका स्वागत है। राम राम जी। तो बस आज सुबह से ही लगी हूँ बहुत सारे कामों में। क्या क्या करने वाली हूँ तो आप लोग देख लीजिए। ये गाड़ी लेके जाते तो सबसे पहले इनको चाय बना के, क्योंकि बहुत जल्दी जाते हैं और वैसे भी ये पाँच बजे ऐसे उठ जाते हैं, फिर मैं अपने कामों में लगी रहती हूँ। पर अभी दो दिन से मतलब ठंड ठीक है, ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे पानी पानी को मैंने पानी लेके गई हूँ और रात को पानी लेने भूल गई थी, पानी रखना ही भूल गई थी, फिर नहीं तो मैं रात को ही रख लेती हूँ। तो सुबह लेना पड़ा और चाय वगैरह बन, बना के इनके साथ पी लेंगे, थोड़ी बहुत देर बैठेंगे, फिर अपना काम करने लग जाएँगे। यहाँ पे बस ये आ गई हूँ काम करने के लिए। अब किचन में जो भी काम है वो करना है। ये सारा समय मैं ज़्यादातर पता है मैं दिन में ये सोचती हूँ बहुत जल्दी मेरा काम हो जाए, क्योंकि देखिए कई बार बताया है उधर देखना, ये जैसे लेट आ पाते हैं काम पर से, तो फिर मैं उधर देख लेती हूँ, सोना को साथ में ले जाती हूँ और वंशिका ट्यूशन या स्कूल चली जाती है, तो मेरा दोनों तरफ का हो जाता है, नहीं तो नहीं हो पाता। और जुर्राब मैंने उतार दिए, फ़र्श बहुत ठंडा हो रहा है। और ना अब इस ठंड ठंड या हो गर्मी, पर को इस बार कुछ ज़्यादा ही महसूस हो रही है। देखिए स्वेटर शॉल सब कुछ ओढ़ के रखा है। तो चलिए आज क्या बना रही हूँ वो सब मैं दिखाती हूँ। तैयारी मैंने पहले से ही करके रख दी थी, क्योंकि कुछ बनाते हैं ना तो तैयारी करनी पड़ जाती है। गुड मॉर्निंग, आप सब कैसे हैं? तो आज की चाय बनाई है वंशिका ने और ये बंद है, बंद से चाय खाई मैंने बोला आप लोगों को दिखा दूँ। और चाय का कलर तो देख के बढ़िया लग रहा है, अच्छी लग रही है ना। तो ये सोना वंशिका खाएंगी, सोना लेके आ रही कपड़ा उसका पड़ा है। तो चलिए हम चाय पी लेते हैं, सुबह की पहली चाय आप लोगों के साथ। अब पी के फिर, और इससे अच्छी लगती है चाय, किस किस को अच्छी लगती है बताइएगा, है ना। कैसे हैं आप सब लोग? और हम जा रहे हैं मकान पे, तो मैंने बोला अपना ब्लॉग स्टार्ट कर दूं क्योंकि फ़ोन घर पे ही रख के जाऊंगी, तो इनके से वहाँ पे जो भी वीडियो बनाऊंगी। और स्वेटर पहन लूँ मेरा वाला, बहुत सर्दी है। मैंने स्वेटर कहाँ रख दिया वंशिका? उस वाले रूम में होगा, सारे टीवी देखने में लगे हैं। और फिर भी आज कपड़े वपड़े नहीं धोए हैं मैंने, क्योंकि वहाँ पे ज़रूरी था ना, तो इसीलिए मैंने कपड़े वपड़े छोड़ दिए। एक स्वेटर रख के भूल गई हूँ मैं, ध्यान ही नहीं आता जल्दी से चीज़। और जब मुझे जल्दी होती है तब तो अक्सर, अक्सर चीज़ मिलती ही नहीं है, ये तो हंड्रेड परसेंट है। अब वो वाला ही पहनना पड़ेगा मुझे। ताला लगा दूँ क्या इस कमरे में? ताला लगा दूँ? हैं?
क्रीम लगा ली है।
क्यों जी, ताला लगा दूँ?
मेरे को पता सब।
मिली नहीं स्वेटर, पता नहीं कहाँ रखे भूल गई वंशिका।
हाँ, यस।
स्वेटर कहाँ रखे भूल गई मैं?
स्वेटर।
वो रहा उस पे।
ये वाला नहीं, वो वाला ब्राउन वाला, ये वाला नहीं, ब्राउन वाला। हाँ।
तेरा।
अच्छा thank you. मिल गया मिल गया मिल गया मिल गया। ये रहा। इसमें थोड़ी ठंड ना कम लगती है। और इसमें लगा दे रही हूँ ताला। किचन सारा साफ़ कर दिया है, बच्चों को खाना पीना खिला दिया है। और यहाँ पे मैंने आज मैं बहुत अच्छी रेसिपी, वैसे तो हर टाइम ही करती हूँ, मैंने यहाँ पे चने की दाल भिगो दी है। अभी कितने? साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। आके इसको मुझे बनाना है और ये आपके साथ शेयर करूँगी। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगे घर बनने की खुशी में। <laughs> चलिए लाइट आइट नहीं है और धूप ऐसे ही निकली है। चलिए तो फिर चलते हैं। हाँ कमरे में ही हूँ। कहाँ गायब होंगी? बीवी खो गई है। चलिए तो फिर ताला लगा देती हूँ और चलो मांस ले लूँ?
वहाँ कहाँ ज़रूरत है मास्क की।
ठीक है फिर ये फ़ोन। तो यहाँ पे ये देखिए कुत्ते को, कुत्तों को पकड़ के वो इंजेक्शन लगवाने के लिए लेके जा रहे हैं। मैं अपने मकान पे आ गई पर देखिए भाग गया कुत्ता। <laughs> इंजेक्शन पता नहीं किस चीज़ के लगा रहे थे, बहुत सारे लोग थे, बहुत भीड़ लग रही थी जैसे कोई वो हो रहा हो। पर ऐसे थोड़ा सा ना मुझे अच्छा नहीं लग रहा था क्योंकि इतनी तेज़ वो भाग रहे थे, कहीं लग लगा ना जाए। पर ये भी उनकी सेफ्टी के लिए कर रहे हैं, उनको सुई वगैरह पता नहीं किस चीज़ की लगा रहे थे। बच्चे सब बोल रहे थे तो इसलिए पता ही देखिए कितनी सारी भीड़ लग रही है। और बच्चों को खाना पीना सुबह ही मैंने गोभी आलू की सब्ज़ी बना के उनको खिला दी थी सब कुछ कर लिया था। अच्छा यहाँ पे ये देखिए सामने कैमरा थोड़ा सा उल्टा हो गया, लेके चलती हूँ मैं आपको। यहाँ पे मूली की फ़सल हो रखी है, ये देखिए। सुबह का ही टाइम है, आप देख सकते हैं वो कोहरा लगा हुआ है। सुबह सुबह ये आए थे ना, तब ये क्लिप बना के ले गए थे। मैं भी आई थी सुबह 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 क्योंकि पाइप वगैरह पानी के जो प्लम्बर का काम होता है ना वो रखने के लिए तो यहाँ पे गोभी गोभी और मूली की सब्ज़ी है जो देखिए सब लेडीज़ आदमी कितने सारे हैं, सब निकाल रहे तो मैंने बोला अच्छा लग रहा है आप लोगों के साथ शेयर कर देते हैं। अच्छी लगती है ना ये चीज़ें। तो चलिए अब घर पे चलते हैं, बहुत सारा काम पड़ा है। और ये देखिए चने की दाल में भिगो के गई थी और ये देखिए इसको इसमें डाल दे रही हूँ कुकर में उबलने के लिए और ज़्यादा पानी नहीं डालना है, थोड़ा सा ही जितना मतलब ज़्यादा गीली ना हो जाए तो मैं इसमें आधा सा गिलास, आधे से भी कम पानी डालूँगी और दो चने, और ये चने की दाल है। palanpuri बनाने जा रही हूँ, शायद नाम हाँ यही है। रेसिपी बना लेती हूँ पर नाम का थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है। ये थोड़ा सा पानी डाला है और इसको उबलने के लिए रख दूँगी। तीन चार सीटी में ये हमारी उबल के रेडी है। तो ये उबल गई है, देख सकते पानी थोड़ा बहुत ही रहा है। और मैं डाल रही हूँ इसमें गुड़ और अभी मैं चने की दाल को हाथ से मिसल के दिखाऊँगी।
आप जितना मीठा खाते हो उतना मीठा आप खा सकते हैं। <laughs> हम लोग थोड़ा सा कम मीठा खाते हैं और इस सर्दियों में मतलब गुड़ तो कितनी अच्छी चीज़ होती है मतलब सर्दियों में आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है, क्योंकि गुड़ तो बहुत शरीर के लिए फ़ायदेमंद होती है, चना भी बहुत शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है तो बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। ये देखिए, एकदम से उबल गए चने की दाल। अब गुड़ को इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते, बहुत धीरे धीरे कोशिश करती हूँ बोलने की, पर जिसकी जो आदत होती है देखिए वही होती है। और इस वाली रेसिपी एक और बनाई थी, वो वाली मैं कल शेयर करूँगी, आज नहीं करूँगी, क्योंकि वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ी हो गई थी, ये मैंने दिखा दी है। यहाँ पे मैंने मैदा लिए मैदा को मैंने छान लिया। आप लोग चाहे तो आटा भी ले सकते पर मैदा के ज़्यादा अच्छे बनते हैं करारे करारे से, और इनको स्टोर भी कर सकते हैं और फिर बाद में फ्रिज में रख दीजिए, कहीं भी रख दीजिए, फिर देसी घी लगा लगा के गर्म करके चाय से खाइए सुबह सुबह ठंडी में बहुत अच्छे लगेंगे। मैदा का डो एकदम पतला सा लगाना है जो हाथों से फिसले, उस तरीके का लगाना है, और इसमें नमक डालेंगे। ये देखिए इस तरीके का हो गया। अभी मैं बता भी दूँगी, देखिए कितना पतला, बहुत पतला है, हाथों में चिपक रहा है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह इसको सेट होने के लिए रख देंगे दस पाँच मिनट के लिए। इस पर थोड़ा सा तेल लगा दिया इस तरीके से, और जब तक हमारी चने की दाल में गुड़ है वो मिक्स हो गई है, और ये जितना हमारा सॉफ्ट होगा उतनी ही हमारी बहुत अच्छे से palanpuri निकल के आएँगी। ये देखिए चने की दाल, और इसमें
ठंडा हो गया, इसको मैं मिक्सी में पीसने के लिए जा रही हूँ। ये अभी पतला है, पर ये अभी हम तवे पे करेंगे तो ये वैसे हो जाए, अभी आप देखिएगा। तो इसमें मैंने सौंफ डाली है और इलायची डाली है। सौंफ आपको दिखाई नहीं थी इसलिए मैं अभी बता दे रही हूँ। तो इसमें सौंफ और इलायची और गुड़ है। और मेरा मैदा को मैंने नमक डाल के, क्योंकि जल्दी जल्दी मैं कर रही हूँ तो नमक डालना आपके सामने भूल गई थी, नमक डाल के मैंने ये डो तैयार किया। ये इसको सेट होने देते हैं और बहुत ही सॉफ्ट हमें डोज बनाना है मैदा का। ये देखिए, आप चाहें तो आटा भी लगा, थोड़ा डाल सकते हैं, पर मेरे पास मैदा थी तो मैंने मैदा मैदा का ही बनाया। मैदा का थोड़ा अच्छा बनता है। तो चलिए मैं इसको पीस लेती हूँ। तो इसमें मैंने दो चीज़ डाली, इलायची और सौंफ, और, और मैदा में नमक डाला है। बार बार इसलिए बता रही हूँ, थोड़ा सा फिर पूछते हो ना तो फिर मुझे ध्यान नहीं रहता, तो इसीलिए अभी पूछ ले रही हूँ। तो इसको फटाफट से मैं पीस ले रही हूँ। अगर मिक्सी नहीं है तो वैसे भी आप कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि मिक्सी में ही पीसो, छान भी सकते हो। अभी मैं दिखाऊंगी, पहले मैं पीस लेती हूँ इसको मिक्सी में, फिर दिखाती हूँ।
तो पीस लिया है मैंने और इसमें थोड़ा सा घी डाल रही हूँ। ये देखिए, और देखिए ये पिस गया है, इस ऐसा हो गया है, ये अभी और भी गाढ़ा हो जाएगा। आप लोग चाहें तो इसे छान सकते हैं, पर मैंने इसको पीस पीस के मिक्सी में कर लिया है। और इसको थोड़ी देर जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए, जो कि हमारे मैदा के उसमें भरने लायक ना हो जाए, क्योंकि इतना गीला तो भर नहीं सकता है, तो इसको हम करेंगे गाढ़ा।
और इतनी इलायची और सौंफ की इतनी खुशबू आ रही थी, बहुत ज़्यादा आ रही थी खुशबू। ये देखिए गाढ़ा होता जा रहा है ना, और इसे तो मैंने इस पे, इसी पे कर लिया है नॉन स्टिक तवे पे फटाफट से। ये देखिए कितना गाढ़ा हो गया, ये ठंडा हो जाएगा तो और भी गाढ़ा हो जाएगा। थोड़ा थोड़ा सा गर्म है, अभी ज़्यादा गर्म नहीं है तभी हाथ लगा पा रही हूँ मैं। ये देखिए एकदम वो आटे का हलवा नहीं होता उस तरीके से लग रहा है ये देखिए। तो फिर देखिए यहाँ पे मैंने वो भी डाल लिया, वो मैदा ले लिया। इसको बिना तेल की सहायता के नहीं ले सकते क्योंकि हाथों पे मैदा चिपक जाएगी। तो थोड़ा सा मैंने घी को गर्म कर लिया है और देखिए इस तरीके से करके और तेल घी लगा लगा के, तेल लगा लगा के जो भी, और इस तरीके से लड्डू बना के इसके अंदर ऐसे रखने हैं और इस तरीके से करना है। जो लोग इनके ये मतलब और कहीं की डिश है तो वो लोग तो हाथ से बना लेते हैं क्योंकि उनको आदत होती है, हम लोगों को आदत नहीं है। मैं थोड़ा बहुत हाथ से बना लेती हूँ पर ज़्यादा नहीं, तो मैं आपको दूसरी तरीके से बताऊँगी, उस तरीके से आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। देखिए हाथ से थोड़ा सा बन जाता है पर टेढ़ा मेढ़ा ऐसे बनता है, जैसा है मैंने आपको दिखाया है। अभी मैं दूसरे तरीके से बना के दिखाऊँगी, वो वाला आप लोग ट्राई करिए। और आप लोग प्लीज़ ये सर्दी में बच्चों के लिए, खुद के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, तो आप लोग प्लीज़ ट्राई करिएगा एक बार मेरे कहने से। और ये ना करारा करारा ऐसे लगता है बस खाए जाओ खाए जाओ। हाथ से देखिए इस तरीके का बना है। अब मैं दूसरी तरीके से आपको बना के दिखाती हूँ। लोई ले लिए और बहुत ही सॉफ्ट वाला मैंने मैदे का डो तैयार किया। अभी देखिए मैं आपको दिखाती हूँ उसके वो क्या कहते हैं पन्नी। देखिए मैंने पन्नी ले ली है, पन्नी के अंदर थोड़ा सा घी घी या तेल जो भी, और हल्के हल्के हाथों से पन्नी के ऊपर से बेलना है। ये देखिए, और चकले की सहायता से उसको वो करना है। जितनी बड़ी बनानी है उतने <clears throat> sorry, ये वंशिका अपना वो दिखा रही उन्होंने बनाया था। ये देखिए हमारा बन गया है। जितना पतला करना उतना आप पतला कर सकते हैं। मैं तो थोड़ा थोड़ा सा आटा ले रही थी। देखिए कैसी लगी ये। अब इसे ये हाथ पे भी आपके आ जाएगा और तवे पे छुड़ाना चाहें तो तवे पे छुड़ा सकते हैं। थोड़ा सा हाथ से पतला कर दीजिए, मतलब आपके ऊपर है पतला मोटा, वैसे तो पतले ही अच्छे लगते हैं। ये देखिए इस तरीके से, और एकदम गोल आया ना, हाथ में थोड़ा सा वैसे आया था मतलब टेढ़ा, और इस तरीके से एकदम गोल। और इसे हाथ पे भी छुड़ा सकते हैं, मैंने इस तरीके से छुड़ा दिया। ये देखिए आसानी से छूट गया ना। तो इसी तरीके से मैंने सारे थैली से ही बनाए थे क्योंकि थैली से ज़्यादा, पॉलीथीन से ज़्यादा अच्छे बन रहे थे। ये देखिए मैं आपको पाँच छः बना के दिखा रही हूँ, एक नहीं पाँच छः बना के, और वो हमारा जितना वो ठंडा होता जाए उतना ही बढ़िया होता जाएगा। ये देखिए इनको मैं बना बना के देती जा रही हूँ। देखिए मैंने बैक कैमरे से दिखाया कितना अच्छे से सिक रहा है ना। अभी आप थोड़ा घी लगाइए आप, और जब दोबारा इसको सेके तो ज़्यादा घी लगा लगा के सेकिएगा। देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना।
अब मैं इसको आपको देखिए फाड़ के दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा गर्म है। देखिए कितना ऐसे जैसे रसगुल्ले के अंदर वो चीज़ मावा वगैरह ड्राई फ्रूट भरे होते हैं, उसी तरह तरीके से इसका फ्लेवर आ रहा तो बहुत ज़्यादा टेस्टी था। देखिए मैं आपको बिल्कुल एकदम वैसे करके दिखा रही हूँ, हर जगह मिक्स हो गया है।
सीखती जा रही हैं और ये देखिए यहाँ पे ये लोग खाते जा रहे हैं, बहुत टेस्टी बनी है। देखिए सब लोग खा रहे हैं, अभी दिखा। ये देखिए वंशिका खा ली, खा ली तुमने? बड़ी जल्दी खा ली। और सोना भी खा रही है, ये देखो इनको दे दिए। तो ये देखिए इस तरह ये फटते नहीं हैं, आप सोच रहे हो ये फट रहे हैं, नहीं फटे नहीं, फटते नहीं, ये देखिए। और इन्हें कितने भी दिन स्टोर कर लीजिए, फ्रीज में रख लीजिए और घी लगा लगा के खाइए। तो मैंने बोला वहाँ पे सबने मिठाई खाई है तो हम क्यों नहीं खाएंगे। और ये इसका ये ये भी ना इतना, ये इतना अच्छा लग रहा है, आप बिना उसके भी खा सकते हो। बहुत ही इलायची सौंफ का अलग ही स्वाद आ रहा है, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इसमें घी लगा लेते हैं, थोड़ा थोड़ा ही लगाया है क्योंकि ये एक दो मैं सुबह के लिए रखूँगी, तो सुबह के लिए बाद के लिए भी। ये देखिए इस तरीके से सेक ले रही हूँ। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगेगा। ये देखिए इनका कलर आप खुद देख लीजिए कितना बढ़िया लगता है। ये ये रियल आवाज़ मैं इसलिए रखती हूँ, मुझे अच्छा लगता है। ये देखिए कितना, देखिए ऐसे लग रहा है जैसे वो होता नहीं है गुलाब जामुन में भरा होता है अंदर, उस तरीके से ये लग रहा है। अभी मैंने थोड़ा सा खा लिया है <laughs> इसीलिए मुझे मैं बता रही थी। ये देखिए इस तरीके से खूब अच्छे से, ये देखिए फूल भी रहे हैं, ये देखिए। चलिए इनको बनाते हैं और इस वीडियो को करते हैं यहीं पे एंड। तब तक के लिए बाय बाय। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगे, अच्छी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बाय बाय करिएगा और आप लोग भी खा लीजिए।